जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी आप देख रहे हो कि मैंने ड्रीम इलेवन की जगह माई मास्टर इलेवन ओपन किया हुआ है, है ना। दोस्तों पूरे आईपीएल में डेली इस ऐप पे एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे लगेगा। कितने का लगेगा? डेली, डेली लगेगा दोस्तों, एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे। दो मैच है तो किसी एक ऐप में, एक मैच में लगेगा, है ना। ये देखो यहाँ पे लगा होगा, ये देखिए दोस्तों फ्री कॉन्टेस्ट है, वन लाख प्राइस मनी है, है ना। फिलहाल हमें बात करनी है पंजाब और केकेआर। दैट्स वाई मैं यहाँ पे खेल रहा हूँ, क्योंकि इसके हेड टू हेड और ग्रैंड लीग का कमीशन मैंने कैलकुलेट किया तो सबसे कम निकला, दैट्स वाई मैं इस ऐप पे खेल रहा हूँ। और उससे पहले दोस्तों हमारी ऋतुराज गायकवाड़ वाली प्रेडिक्शन बिल्कुल सही साबित हुई, तो सब लोगों को मुबारकबाद, है ना। मुझे बहुत खुशी हुई यार, मैंने बोला था ये शतक लगाएगा, हालांकि चलो शतक नहीं लगा के गया, लेकिन जो भी करके गया आप लोगों के बारे न्यारे हो गए, सबको मुबारकबाद, है ना। दोस्तों मेरी मेहनत है जो मैं तीन चार दिन से लगा हुआ था, उसके बाद जाके इतनी अच्छी टीम मैं आपको दे पाया, है ना। एक लाइक ज़रूर करना और वीडियो बिना स्किप के देखना, मैं फिर बता रहा हूँ, वीडियो दोस्तों बिना स्किप के देखना, ठीक है। तो चलिए, हालांकि हम सब कुछ कवर करेंगे, मैं आपको दिखा भी देता हूँ मैंने कितनी ज़्यादा मतलब कि मेहनत की है, वो आपके साथ शेयर करता हूँ मैं। सबसे पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट्स नोट करवाएंगे आपको, है ना। उसके बाद प्राइम पिच Report Udcra के स्टाइल में आपको नोट करवाई जाएंगी। उसके बाद जो नया रूल आया जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, ऑलराउंडर का, मतलब कि चलो रोहित शर्मा समझते हैं ठीक है, वो ज़्यादा बेटर है, है ना। लेकिन दोस्तों एक ऑलराउंडर के लिए ये गलत है जो भी रूल आया आईपीएल का, मैं आपको बताऊंगा डिटेल में, है ना। क्योंकि अब मतलब ही नहीं रहा यार, मतलब हर बंदा अब मेंटली सोचिए, इम्पैक्ट प्लेयर का रूल आया ना, इम्पैक्ट प्लेयर का मतलब क्या है, बारहवां प्लेयर को आप कभी भी चेंज कर सकते हो ग्यारहवें प्लेयर की जगह पे, है ना। अब आप लगाइए, अब पांचवा नंबर आपने एक स्पेशलिस्ट बैट्समैन खिला लिया, जैसे आप मान लीजिए अपना विराट कोहली है, एक स्पेशलिस्ट बैट्समैन, बहुत अच्छे बैट्समैन है, तो आप क्या करेंगे, बैटिंग में विराट कोहली से बैटिंग करवाएंगे, शतक लगाएंगे, दोहरा शतक लगाएंगे, वो बॉलिंग आएगी, बॉलिंग आप करवाएंगे फिर मिचेल स्टार्क, वो स्पेशलिस्ट है, तो फिर आप कोहली की जगह स्टार्क को बॉलिंग करवा लेंगे। तो ऑलराउंडर इतना तगड़ा ऑलराउंडर, यहाँ तो पांड्या भी छूट गए फिर तो, है ना, ऑलराउंडर ही हो गया। तो जड्डू जैसे ऑलराउंडर की फिर वैल्यू क्या रह गई, है ना। ऑलराउंडर की मैच में वैल्यू क्यों होती है, क्योंकि वो दोनों चीज़ें कर सकता है। अब दोनों चीज़ें इम्पैक्ट प्लेयर वैसे ही कर देगा। तो मेरा अपना पॉइंट है दोस्तों ये, ठीक है, पर्सनल पॉइंट है मेरा। अगर आपको भी अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना, खैर चलता रहेगा। अब आपको देते हैं दोस्तों सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़, बिल्कुल बिल्कुल स्किप मत करना दोस्तों, फिर बता रहा हूँ, वीडियो स्किप मत करना, है ना। सब्सक्राइब तो मुझे पता है आपने कर ही लिया होगा दोस्तों। अरे कहाँ चला गया ये, आ गया, मुझे लगा गायब हो गया।
तो चलिए दोस्तों, उससे पहले यूज़र डिमांड पे IPL 2022 में जैसे आप लोग इतनी सारी ग्रैंड लीग मेरी वजह से जीते, तो दोस्त कह रहे थे कि यार IPL 23 की भी बना दो, तो मैंने उसकी भी बना दी। जैसे आज ट्रिक चल गई दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ वाली। इस वीडियो में ऐसी ही ट्रिक्स दोस्तों आपको बताई गई हैं कि कैसे आप जीएल जीत सकते हो। मतलब अगर ये 16-17 मिनट की वीडियो आपने देख ली ना बिना स्किप के, तो दोस्तों समझ लो इस बार 3-4 जीएल आप जीत गए। मतलब ठंडे माइंड से बोल रहा हूँ, आप जीत गए यार, है ना। लाइक आपने कर दिया, सब्सक्राइब आप कर लीजिए, बेल आइकन पे जाके अगर अभी तक आपने ऑल पे क्लिक नहीं किया तो कुछ भी नहीं किया। क्यों? क्योंकि वहीं से तो आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा। और ये रहा दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक और माई मास्टर इलेवन का लिंक। माई मास्टर इलेवन दोस्तों मैं इसी ऐप पे खेल रहा हूँ, तो आप भी दोस्तों इसी ऐप पे खेलिए, काफ़ी अच्छा ऐप है, है ना। और ये रहा टेलीग्राम, यहाँ पे आपको मेरी टीम मिलेगी और 10 जीएल की टीम्स मिलेंगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं न्यूज़। तो सबसे पहले न्यूज़ क्या आ रही है दोस्तों? सबसे पहले तो दोनों टीमों को नए नए कैप्टन मिल गए हैं दोस्तों। कोलकाता का भी मिल गया है, पंजाब को भी मिल गया है, है ना। पंजाब और केकेआर, है ना, 3:30 बजे मैच है, 7:30 में समझिए। शिखर धवन और इनके मिस्टर बेलिस दोस्तों, और सी पंडित हैं दोस्तों नीतीश राणा के साथ कैप्टन, और सी पंडित इनके कोच हैं। अब बात की जाए इंजरीज़ की या अनअवेलेबल प्लेयर्स की, तो बेयरस्टो दोस्तों अवेलेबल नहीं है, पूरे टूर्नामेंट के लिए अवेलेबल नहीं है, है ना। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, लिविंगस्टोन और रबाडा भी पहली गेम के लिए अवेलेबल नहीं है दोस्तों, ये ध्यान रखिए। तो मुझे लगता है कि लिविंगस्टोन की जगह राजा खेलेंगे वो बात की बात है। केकेआर की तरफ से साकिब और लिटन अवेलेबल नहीं है, है ना। तो अब बात करते हैं दोस्तों, मतलब ये अवेलेबल नहीं है तो खेलेगा कौन, है ना। तो जहाँ तक मुझे लगता है मयंक के साथ या तो प्रभसिमरन ओपन करेंगे, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग प्रभसिमरन से बेटर ऑप्शन इनके पास मैथ्यू शॉर्ट है। शॉर्ट दोस्तों मुझे लगता है 400 रन थे इनके बिग बैश में, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे और शायद विकेट्स भी काफ़ी थी इनके। तो ये प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे ओपनिंग में, तो एक ऑलराउंडर इनको मिल रहा है मैथ्यू शॉर्ट जैसा ऑस्ट्रेलियन प्लेयर, तो मुझे लगता है कि ये खेलेगा बंदा। राजा पक्सर को शायद चांस ना दिया जाए, जहाँ तक मुझे लग रहा है, ठीक है। अब रबाडा भी अवेलेबल नहीं है तो नेथन एलिस खेलेंगे। हालांकि जो क्रिकबज और ये हैं, क्या नाम है इनका, E S P N cricket info, ये कह रहे हैं कि मैथ्यू शॉर्ट नहीं खेलेगा, लेकिन Udcra को लगता है वो खेलेगा, है ना। तो देखते हैं अब क्या होगा। और बॉलिंग में तो मुझे लगता है फिर यार अपना नेथन एलिस। दोस्तों मेरा थोड़ा सा तरीका अलग है, तो हो सकता है आपको हल्की सी बोरियत भी फील हो, लेकिन जब बोरियत आपकी उनतालीस रुपये लगा के थाउजेंड टू थाउजेंड में बदलती है ना, तो समझ आता है वैल्यू, है ना।
अब बात करते हैं दोस्तों प्लेइंग इलेवन की, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसका जो मैं बोल रहा था। अब देखो अगर पंजाब बैटिंग के नज़रिए से देखेगा तो यहाँ पे देखो राजा पक्सा लिखा है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये राजा पक्सा को खिलाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग मैथ्यू शॉर्ट खेलना चाहिए यार। धवन और मैथ्यू शॉर्ट वन डाउन पे ये लोग खिला सकते हैं प्रभ सिमरन को। वन डाउन अगर खिलाना ही है तो प्रभ सिमरन को खिला सकते हैं। हालांकि इनके पास और ज़्यादा बेटर ऑप्शंस भी अवेलेबल है, वो आपको बाद में बताए जाएंगे। राजा पक्सा की जगह मैंने ख़त्म कर दी, मैंने खुद ही तो ख़त्म किया। तो जितेश, जितेश दोस्तों शाहरुख की जगह खा गए हालांकि, लेकिन अवेलेबल शाहरुख भी हैं। सिकंदर राजा, शाहरुख, सैम करन दोस्तों अगर जिस तरीके से ना चेन्नई ने सैम करन को यूज़ किया था, अगर कहीं पंजाब कर जाए ना, माशाअल्लाह मज़ा आ जाएगा। और मेरे अकॉर्डिंग करेगा भी, है ना। वन डाउन पे ये लोग राजा पक्सा को, सॉरी क्या नाम है इनका, सैम करन को भेजेंगे। ये गलत बता रहा है दोस्तों, है ना। ये ना जस्ट प्लेइंग इलेवन इसने बता दी, बात ख़त्म। ऐसे नहीं होता, है ना। ये देखिए अगर मैं आपको हल्का सा टच बताऊं, धवन, मैथ्यू शॉर्ट, सैम करन, है ना, जितेश, सिकंदर राजा, हालांकि जितेश पाँचवें पे आएंगे, सिकंदर राजा चौथे पे आएंगे, फिर शाहरुख खान, है ना, ऋषि धवन, बरार, राहुल चाहर और अर्शदीप। ये तो फिर बॉलिंग लाइनअप आ गया, है ना। मेरी अगर मतलब मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ऐसे आपको समझ नहीं आएगा, हल्की थोड़ी सी दो चार मिनट वीडियो ऊपर नीचे हो सकती है, हालांकि लंबी हो सकती है, लेकिन ये आपके लिए ज़रूरी है, तभी आप एक अच्छी मतलब कि क्या कहते हैं उसको, एक अच्छी टीम बना पाओगे। हालांकि मेरी टीम आपको मिल जाएगी टेलीग्राम में, लेकिन फिर भी दोस्तों जीएल मैं भी तो रोज़ नहीं जीतता, हो सकता है मेरे यूज़र रोज़ जीतते हों, तो थोड़ा सा वीडियो स्किप मत करिए। तो playing eleven, batting order, batting order लिखते हैं, प्लेइंग इलेवन की ज़रूरत नहीं है, बैटिंग ऑर्डर लिखते हैं directly. Batting order, batting order, है ना। तो मेरे अकॉर्डिंग धवन तो फिक्स है ना, धवन, है ना। अब सब लोग क्या करते हैं, नोट्स पहले बनाते हैं, लेकिन Udcra आपके साथ नोट्स बनाते हैं, जो मतलब कि कोई बंदा ऐसे नहीं करता, है ना, क्योंकि लाइव नोट्स बनाने बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन Udcra आपके लिए बनाते हैं। तो इसी बात पे एक लाइक ज़रूर करना, है ना। तीसरे पे आएंगे दोस्तों, तीसरे पे आएंगे सैम करन, सैम करन। चौथे पे आएंगे सिकंदर, सिकंदर राजा। यार मेरा मोबाइल थोड़ा सा स्लो क्यों चल रहा है, या मुझे लग रहा है, है तो है, दिक्कत तो है। सिकंदर राजा, उसके बाद आएंगे जितेश, है ना। यार है दिक्कत दोस्तों, फिर जितेश आ गए। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद अगर बात की जाए तो आगे का प्रोसेस दोस्तों बहुत मेहनत वाला है, कोई दिक्कत नहीं, करेंगे। उसके बाद आ रहे हैं शाहरुख। ओके, हम भी लिख सकते शाहरुख को, क्या दिक्कत है, है ना। शाहरुख, क्या शाहरुख खान की बात हो रही है? जी हाँ दोस्तों, एस आर के वाले या दूसरे वाले, पता नहीं अब कौन से वाले हैं, लेकिन शाहरुख तो है, है ना। अब आगे देखते हैं, शाहरुख के बाद आएगा ऋषि धवन। ये काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देके गया था बंदा, ध्यान रखना मेरी बात दोस्तों। ऋषि धवन, ऋषि धवन, क्या बात है, वरुण धवन नहीं दोस्तों, ऋषि धवन, है ना। उसके बाद हरप्रीत बरार, ये तो खेलेगा बंदा ना, सरदार जी खेलेंगे दोस्तों। ये काफ़ी मतलब कि अच्छी क्या कहते हैं बॉलिंग करता है बंदा, और बैटिंग भी एकदम जब जिस चीज़ की ज़रूरत है बंदा कर लेता है। उसके बाद राहुल चाहर और अर्शदीप। अब आप कहेंगे एलिस आपने गायब कर दिए दोस्तों, अर्शदीप नहीं, राहुल चाहर ऊपर आएंगे दोस्तों, राहुल चाहर। उसके बाद अर्शदीप दोस्तों। अब इसी में आपको बताऊंगा मैं, मुझे वो रूल क्यों नहीं पसंद आया। ये देखो, अब पंजाब क्या करेगा, पंजाब क्या करेगा दोस्तों, पंजाब मैथ्यू शॉर्ट या किसी और को बिठा के नेथन एलिस को खिला लेगा, है ना। हालांकि अभी मुझे लगता है आप देखिए प्लेयर तीन ही कवर हुए हैं। ये देखिए, ये एक तो ये हो गया फॉरेनर, एक ये हो गया, एक ये हो गया, चौथा पंजाब खिला ही नहीं रहा, ज़रूरत नहीं पड़ रही, बैटिंग में तो ज़रूरत है ही नहीं ना। अगर पंजाब चाहे, अब देखो मेरी बात सुनो, तो बैटिंग में ना चौथा बैट्समैन राजा पक्सा को खिला सकता है। किसकी जगह पे? अर्शदीप की जगह पे, क्योंकि पंजाब तीन के साथ ही जा रहा है, है ना। तो यहाँ पे पंजाब खिलाएगा राजा पक्सा को, है ना। समझे रूल की अहमियत। और जब बॉलिंग आ गई तो राजा पक्सा बाहर और अपना अर्शदीप अंदर। ये है दोस्तों इम्पैक्ट प्लेयर का। हालांकि रूल एक, एक दो और भी आए हैं कि अब वाइड बॉल को भी रिव्यू किया जाएगा और नो बॉल को भी रिव्यू किया जाएगा। तो ये थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं जो आपको नोट करने चाहिए, है ना। तो ये देखिए दोस्तों, क्या ये रूल आपको पता था? और ये इसका साइड इफेक्ट भी है, ये भी क्या आपको पता था? नोट करिए। तो मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों ये बैटिंग ऑर्डर रहेगा। बॉलिंग में अकॉर्डिंग भी बता दिया मैंने, बैटिंग के अकॉर्डिंग भी बात आपको बता दिया। अब बात करते हैं के के आर की दोस्तों। तो के के आर की जहाँ तक बात है, के के आर की भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखो दोस्तों मेहनत लग रही है, मुझे भी पता है मेहनत लग रही है, लेकिन मेहनत वेस्ट नहीं जाएगी। मैं फिर बता रहा हूँ दोस्तों, स्किप मत करिए डाटा। यहाँ पे देखिए दोस्तों अभी एन जगदीशन, लेकिन मुझे लगता है गुरबाज के, गुरबाज का भी नाम डाल दिया इन्होंने, लेकिन यार अय्यर, अय्यर ओपनिंग करनी चाहिए यहाँ पे, कोई बात नहीं। नीतीश राणा, नीतीश राणा से भी ओपन करवाया जा सकता है, तो खुद ही कैप्टन है वो। रिंकू सिंह सबसे बेहतरीन इनके दोस्तों fielder. Russell, Russell muscle, Sunil Narine, Shardul, Ferguson, Umesh, अब मिस्ट्री स्पिनर, ओहो सुयश शर्मा मिस्ट्री स्पिनर है दोस्तों ये। चक्रवर्ती या सुयश चक्रवर्ती दोस्तों रिकवरी हो चुकी है इनकी इंजरी, तो खेलेंगे। सुयश अभी यंगस्टर है, बाकी कुछ कह नहीं सकते अगर टीम को ट्राई करना है, है ना। फुल ऑफ ऑलराउंडर्स, क्या बात है, क्या बात है, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, अब देखिए जैसे ये लोग बॉलिंग में घुसेंगे ना तो बाहर कौन जाएगा, बाहर कौन जाएगा दोस्तों। <clears throat> जगदीशन के बाद गुरबाज बाहर चले गए, मतलब फॉरेनर बाहर गया, तो फॉरेनर अंदर भी आना चाहिए। फिर देखते हैं किसे बुला रहे हैं ये लोग, है ना। तो उमेश भी है, फर्गुसन, फर्गुसन भी है, शार्दुल भी है, सुनील नारायण को एंटर कर लिया, नहीं सुनील नारायण भी है। तो ये लोग किसे एंटर कर रहे हैं, मनदीप सिंह को एंटर कर रहे हैं क्या? जी हाँ, तो ये फील्डर ऐड कर रहे हैं, ये मनदीप सिंह को ऐड किया जा रहा है, क्योंकि मुझे तो मनदीप ही दिख रहा है, इन्हें कोई और दिख जाए मैं कह नहीं सकता, है ना। तो ये गलत ऐड कर रहे हैं, मेरे अकॉर्डिंग ये ऐड नहीं होना चाहिए। कोई और चीज़ भी ट्राई कर सकते हैं ना ये लोग। डेविड वीजे वो बहुत ज़्यादा बेटर प्लेयर हैं दोस्तों। डेविड वीजे बॉलिंग बहुत अच्छी करते हैं, बैटिंग भी बहुत अच्छी करते हैं दोस्तों। अगर आप इन्हें फॉलो करते हो, बहुत तगड़े प्लेयर हैं दोस्तों, ऐसे प्लेयर को खिलाना चाहिए, है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम इतना कोई चेंज नहीं करेंगे, वीडियो ज़्यादा लंबी होगी तो मैं पहले कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊंगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ये बनाई है, जगदीशन और गुरबाज दोनों विकेट कीपर है, है ना। तो दोनों में से किसी को भी बिठाया जा सकता है सेकंड इनिंग्स में, है ना। अगर वीजे खिलाना हो तो फिर डेफिनेटली गुरबाज ही जाएगा, लेकिन अगर कोई इंडियन बॉलर खिलाना हुआ तो दोनों में से कोई भी जा सकता है, है ना। वेंकटेश अय्यर आ गए, फिर राणा जी आ गए, रिंकू सिंह आ गए। और जो आप मनदीप सिंह देख रहे थे ना, वो इसलिए थे कि रिंकू के साथ एक और बहुत अच्छा फील्डर मिल जाएगा इनको। रसल आ गए, सुनील नारायण, शार्दुल, फर्ग्यूसन, उमेश और चक्रवर्ती। ये इनकी रहेगी दोस्तों बॉलिंग और बैटिंग की इलेवन। ये दोनों आप देख चुके हो। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर अपने स्टाइल में एक अच्छी सी प्राइम टीम तो दे दीजिए, है ना, क्योंकि वो प्राइम टीम आप जानते हो। लेकिन उससे पहले आप भूल गए यार, पिच Report भी तो चाहिए आपको, है ना।
तो चलिए Pitch Report देने चलते हैं आपको दोस्तों। ये देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए Mohali पे क्या स्टैट्स हैं, आयुष जी हमें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो लगभग आईपीएल के यहाँ पे 45 मैच हुए हैं और बैटिंग फर्स्ट टीम 28 मैच यहाँ पे जीती है। 170 के आसपास का स्कोर बनता है, लेकिन जहाँ तक मैं Mohali के स्टेडियम को जानता हूँ तो कल आपको आप लगा के चलिए 190 के आसपास स्कोर मिलेगा, क्योंकि बैटिंग वेन्यू है ये, काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच होते हैं यहाँ पे। तो 200 भी बन जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 190 के आसपास स्कोर कल बनेगा, है ना। और यहाँ पे कुछ स्पेशल नहीं है कि बॉलिंग मतलब कि स्पिनर और पेसर कोई कुछ मिलेगा, दोनों के लिए सब कुछ होता है। और इन दूसरी लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ तो किसी के लिए कुछ भी नहीं होता, बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड है दोस्तों, है ना। चेज़ भी होते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन ज़्यादातर बैटिंग टीम जीतती है, लेकिन रिकॉर्ड कुछ उल्टा बता रहा है, बॉलिंग टीम भी जीत जाती है, तो वो ड्यू वगैरह का फ़र्क पड़ सकता है। हालांकि बारिश हो रही है पंजाब में तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत ड्यू भी देखने को मिले, थोड़ी कि काफ़ी ड्यू देखने को मिल सकती है, तो उसकी वजह से हो सकता है टीम्स पहले बॉलिंग करना अपना ज़्यादा पसंद करें, है ना। स्टैट्स की बात करें तो यहाँ पे धवन के 21 में अगर प्लेयर स्टैट्स की बात करें तो 21 मैचों में 246 रन है, राणा जी के 13 मैचों में 277 रन है, मनदीप के इसका तो चलो ज़्यादा कोई देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड बहुत तगड़ा है दोस्तों। शाहरुख खान का भी ठीक ठाक है, रबाडा अवेलेबल नहीं है तो बात नहीं करेंगे, है ना। राहुल चाहर 8 मैच में 12 विकेट, उमेश यादव और बराड़ साहब, बराड़ साहब बहुत दोस्तों कमाल के प्लेयर हैं, लेकिन इस Pitch Report से आपका मन नहीं भरा, है ना। Udcra की Pitch Report बन रही है दोस्तों, इतनी आसानी से अब आपको नहीं मिल सकती, बहुत मेहनत लगती है उसमें बनने के लिए। वो आपको टेलीग्राम पे ज़रूर मिलेगी दोस्तों, टेलीग्राम ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पे आपको Udcra के स्टाइल में Pitch Report मिलेगी। अब चलते हैं दोस्तों प्राइम टीम बनाने माई मास्टर 11 पे दोस्तों। माई मास्टर 11 पे टीम मज़ा ही अलग है दोस्तों। ओडी उडी कार पता नहीं क्या क्या दे रहे हैं तो ये दोस्तों, फ्री में मिल रहा है यार, क्यों ना फ़ायदा उठाएं, डाउनलोड करो यार अभी अभी, बहुत बढ़िया ऐप है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन, लेकिन हमें तो बात ही नहीं करनी, हमें तो Udcra के स्टाइल में भी टीम भी तो उसी स्टाइल में चाहिए। तो चलिए स्किप मत करिए यार, एक लाइक कर दीजिए अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मान लीजिए पंजाब पहले बैटिंग कर रहा है, जैसे मैं बोल रहा हूँ हाई स्कोरिंग वेन्यू है, पंजाब बैटिंग कर रहा है, तो बॉलर्स के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, तो हमने प्लेइंग 11 अपनी बनाई है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग मैथ्यू शॉर्ट खेलेगा, तो मेरी टीम में आपको मैथ्यू शॉर्ट ज़रूर दिखेगा, ऑलराउंडर सेक्शन में शायद होगा। हाँ, और कितने परसेंट जनता ले रही है? 3%, तो ये गलत है यार, मतलब इतना टैलेंटेड प्लेयर अगर खेलेगा तो मेरी टीम का कैप्टन भी रह सकते हैं, मैं मजाक नहीं कर रहा।
क्योंकि आप लोग रसल के फ़ैन हो, मैं भी फ़ैन हूँ, लेकिन मुझे बहुत छोटे टूर्नामेंट भी फॉलो करने पड़ते हैं। हालांकि मैथ्यू शॉर्ट छोटे टूर्नामेंट में प्लेयर नहीं है, बिग बिग बैश बहुत अच्छा खेलता है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट दोस्तों प्लेयर रहा है। आपको नहीं पता मेरी कोई, मैं तो सुयश शर्मा को भी जानता हूँ, मिस्ट्री स्पिनर है वो, इसका मैंने देखा पर देखो पॉइंट बारह परसेंट, लेकिन हमें तो इसे भी फॉलो करना पड़ता है, है ना। अब देखते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए जगदीशन और गुरबाज, अगर गुरबाज खेलेगा, सॉरी राजा बख्शा नहीं गुरबाज, तो मेरी प्रेफरेबल चॉइस गुरबाज रहेगी, है ना। लेकिन दोस्तों सेकंड इनिंग्स के लिहाज से अभी पंजाब बैटिंग कर रहा है, अभी मैं बैटिंग की बात कर रहा हूँ, वो विकेट भी सेक्शन आ गया इसलिए मैंने आपको बता दिया, है ना। तो चलिए मैथ्यू शॉर्ट आ चुके हैं। उसके बाद धवन, धवन को छोड़ नहीं सकते क्योंकि टीम के कैप्टन है। आप समझ रहे हो ना मैं क्यों नहीं छोड़ रहा हूँ, वो धीरे धीरे खेलेगा, धीरे धीरे खेलेगा तो मतलब चालीस पचास तो करके जाएगा, है ना। सैम करन दोस्तों सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग भी करेगा, बैटिंग भी करेगा, उस लिहाज से इंपॉर्टेंट है, तो प्लेयर लेना पड़ेगा। सैम करन कहाँ पे है, ये रहा। अब देखिए दोस्तों टीम में तीन प्लेयर आ चुके हैं, जिनमें से एक ऑलराउंडर और दो। अब इसी टीम का हमें एक बैट्समैन और चाहिए। सिकंदर राजा वो हो सकते हैं क्योंकि वो बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे, जितेश फिनिशिंग करेंगे, तो एक तरीके से हम सिकंदर राजा को अगर लेते हैं तो इस टीम के पास तीन स्पिनर हो जाएंगे फिर, हरप्रीत बराड़, राहुल चाहर, सिकंदर राजा। लेकिन सिकंदर राजा ऑलराउंडर है और अगर हम उन्हें इग्नोर करें, अब देखिए बॉलर कितने हैं, अर्शदीप है और एलिस कहाँ चले गए, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, गड़बड़ हो गई क्या, नेथन एलिस नहीं लिखा दोस्तों मैंने यहाँ पे, वही मैं देखूँ, मैंने कहा कुछ गड़बड़ हो गई है ना, तो थोड़ी सी करेक्शन कर लेना दोस्तों। अब इन्होंने गलत कर दिया या मैंने गलत कर दिया, एलिस तो होंगे दोस्तों, है ना। ये देखो बॉलिंग में एलिस डाले हैं इन्होंने और राजा पक्सा की जगह है दोस्तों, तो यहीं पे कहीं पे गड़बड़ हुई है, शॉट है ना। तो यहाँ पे एलिस तो पक्का खेलेगा दोस्तों, चौथा बंदा खेलेगा ही खेलेगा, चौथा बंदा फिर बैठेगा शाहरुख खान दोस्तों, फिर शाहरुख खान बाहर बैठेगा या ऋषि धवन बाहर बैठेगा, क्योंकि एलिस तो खेलेगा। तो ऋषि धवन को बाहर करिए, किसी भी एक को बाहर कर दीजिए दोस्तों, एलिस तो खेलेगा, सेकंड इनिंग्स में बाहर जा सकता है लेकिन एलिस खेलेगा, ठीक है। नेथन एलिस, इसको एडजस्ट कर लेना बंदे को किस तरीके से, हल्की सी वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं ज़्यादा प्लेइंग लेवल पे ध्यान नहीं दे रहा क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए।
अब देखिए दोस्तों पंजाब की बैटिंग, और पंजाब की बैटिंग में आपने तीन प्लेयर ऐड कर चुके, चौथा एक और आप ऐड करेंगे। कौन सा प्लेयर? सिकंदर रजा, है ना। तो ये देखिए, ये तीन प्लेयर आप ऐड कर चुके हो। अब आपको जाना है दोस्तों दूसरी टीम की बॉलिंग की तरफ। तो बॉलिंग की बात करें तो आंद्रे रसल सबसे बड़े इनके डेथ बॉलर हैं, सब जानते हैं दोस्तों, है ना। अब जनता साकिब अल हसन को नहीं ले रही, लिविंगस्टोन को नहीं ले रही, क्योंकि वो नहीं खेलेंगे, है ना, वो नहीं खेलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों इनके और डेथ बॉलर कौन है। दोस्तों टीम सऊदी नहीं खेलेंगे, पता नहीं इतनी जनता क्यों ले रही है इनको। लॉकी फर्गूसन खेलेंगे, ये ज़्यादा बेटर प्लेयर हैं दोस्तों एज़ कंपेयर टू सऊदी, और ये खेलेंगे। रबाडा को इतनी जनता ले रही है, लेकिन रबाडा अवेलेबल नहीं है। मैं फिर बता दूं दोस्तों, रबाडा अवेलेबल नहीं है, उन्हें लेने की ज़रूरत नहीं है। एक इनके बॉलर दोस्तों हमें और चाहिए, एक इनके स्पिनर चाहिए हमें। देख लेते हैं एक बार स्पिनर वो कौन है। हालांकि ये बैटिंग विकेट है तो अगर नहीं भी लेंगे तो चल जाएगा, अदरवाइज़ आपके पास ऑप्शन है, आप बॉलिंग इलेवन में से सुनील नारायण की ज़रूरत नहीं है, चक्रवर्ती को ले सकते हो दोस्तों आप। चक्रवर्ती एक अच्छा ऑप्शन है जिसे आप ट्राई कर सकते हो, है ना। हालांकि अभी मैं नहीं ले रहा, अभी मुझे दूसरी टीम की बैटिंग कवर करनी है, जिनमें से मैंने केवल और केवल अभी तक गुरबाज को कवर किया है। अब यहाँ अरे अय्यर को इतनी जनता ले रही है, ये गलत है यार। आई I mean mean, मतलब अय्यर तो अवेलेबल ही नहीं है ना, तो अय्यर को लेना गलत है। वेंकटेश अय्यर को ले सकते हो दोस्तों, वन डाउन पे आएंगे, उनको लिया जा सकता है, लेकिन उनसे बेटर नीतीश राणा कहाँ पे है? ये रहे दोस्तों टीम के न्यू कैप्टन नीतीश राणा, ये अवेलेबल है। तीन प्लेयर आ चुके हैं, हालांकि एक प्लेयर इनका बैटिंग सेक्शन से और चाहिए हमें, क्योंकि इनके कितने प्लेयर बैटिंग सेक्शन से हुए हैं। ओपनर हो गया, हो गया, वन डाउन हो गया, एक तरीके से हो गया, फिनिशर भी हो चुका है, लेकिन एक प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग और लिया जा सकता है बैटिंग सेक्शन से। वो बैटिंग सेक्शन से जगदीशन वेंकटेश अय्यर हो सकता है दोस्तों, वेंकटेश अय्यर भी हो सकता है। अगर पंजाब का ही कोई लेना हो प्लेयर, पंजाब की ज़रूरत नहीं है, तो वेंकटेश अय्यर एक अच्छा ऑप्शन है। जनता नहीं ले रही लेकिन आप ले सकते हो, है ना। अब बॉलिंग सेक्शन दोस्तों, बॉलिंग पंजाब की ऑलमोस्ट आ चुकी है, लेकिन एक बॉलर फिर भी पंजाब का खाली है, राहुल चाहर के रूप में उसे हम ले सकते हैं। अर्शदीप दोस्तों आप लोगे, मैं नहीं लूँगा, क्यों? आप एलिस को ट्राई करो, नहीं तो फिर किसी के भी साथ चले जाओ, क्या दिक्कत है, है ना।
एलिस एक अच्छा ऑप्शन है। सिलेक्टेड बाय में अगर हम जाना चाहें तो सऊदी और रवाडा को जनता ले रही है, लेकिन ये दोनों नहीं खेलेंगे दोस्तों, मैं आपको बता दूँ। उमेश खेलेगा उसे ले सकते हो, शार्दुल एक अच्छा डेथ बॉलर है उसे आप ले सकते हो दोस्तों, उसे आप चाहो तो फर्गूसन की जगह पर भी ले सकते हो, है ना, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, दोनों बेटर प्लेयर हैं। ये तब है जब पंजाब पहले बैटिंग कर रहा है, अगर पंजाब बॉलिंग कर रहा है तो टीम क्या होगी। लेकिन उससे पहले इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बताया आपने दोस्तों। अब आप कहोगे अरे यार आपने भी बाकियों की तरह से बना दिया। दोस्तों पहले बॉलिंग कर रहा है, सब जानते हैं डेथ में बॉलिंग दो ओवर करता है, बीसवां ओवर करता है, तो मैं क्यों नहीं बनाऊंगा, है ना। वीसी बनाएंगे दोस्तों, सैम करन बॉलिंग बैटिंग दोनों करेगा बंदा, दैट्स वाई मैं बना रहा हूँ। अरे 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 एक टीम तो ज्वाइन करें, है ना, रुको रुको दूसरी टीम भी बनानी है अभी तो। मैक्सिमम पच्चीस टीमें आप लगा सकते हो माई मास्टर इलेवन पे दोस्तों, बहुत बढ़िया ऐप है। अब देखिए दोस्तों सी वी सी, नहीं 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 सेकंड टीम दोस्तों, सी वी सी बन चुकी है। मैं थक गया हूँ दोस्तों, काफ़ी मतलब मेहनत करता हूँ ना, तभी तो इतने अच्छे रैंक आते हैं। नेक्स्ट मैचेस से आपको रैंक भी दिखाए जाएंगे, आज मैं ज्वाइन कर रहा हूँ, भूल गया। अब देखिए दोस्तों सी वी सी बाद में, अभी तो टीम बनानी है ना। तो पहले दोस्तों पंजाब की बॉलिंग, तो पंजाब के डेथ बॉलर कौन है? सैम करन कहाँ पे डेथ बॉलर पंजाब का सबसे बढ़िया? सैम करन, सैम करन बैटिंग में है क्या सैम करन? सिलेक्टेड बाय ये आ गया दोस्तों सैम करन पंजाब का डेथ बॉलर। और, और नहीं एक बॉलर तो और कर, अर्शदीप कहाँ पे? हाँ ये रहा दोस्तों, दो डेथ बॉलर पंजाब। अब देखो पहली टीम में मैंने अर्शदीप को लिया ही नहीं, अब स्ट्रेट फॉरवर्ड सबसे पहले ले लिया दोस्तों। टॉस टॉस पे डिपेंड है ना कि कौन पहले बॉलिंग कर रहा है कौन बाद में कर रहा है। अगर आप भी मेरी जगह होते आप भी यही करते। इनफैक्ट यहाँ पे एक और बॉलर मैं सिकंदर, हाँ मिल गया, इसको भी लेना चाहेंगे। अब दोस्तों सीधा इसकी बैटिंग पे चलते हैं के के आर की। तो के के आर की जहाँ तक बैटिंग का सवाल है, अब यहाँ पे जगदीशन को भी गुरबाज को भी जिसको मर्जी आप ले, दोनों को ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वन डाउन, अब यहाँ पे राणा जी भी आएंगे, रसल भी तो आएगा, रसल और राणा जी दोनों आएंगे। और देखे जाए तो इनके ज़रा बैटिंग इलेवन में पंजाब की नहीं दूसरी टीम की, तो रिंकू सिंह भी एक ऑप्शन है, लेकिन रसल आ चुका है, राणा आ चुका है, जगदीशन आ चुका है, बहुत है, लगभग तीन चार प्लेयर आ चुके हैं, है ना। देखिए ज़रा कितने बैट्समैन आ चुके हैं, तीन आ चुके हैं। और अगर हम चाहें तो एक और ले भी सकते हैं, वेंकटेश अय्यर एक अच्छा ऑप्शन हो, हो सकता है। नहीं गुरबाज ही है फिर तो उनसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। गुरबाज और वेंकटेश अय्यर दोनों बेस्ट है, जिसे आप चाहो आप ले सकते हो। तो गुरबाज की जगह हम वेंकटेश अय्यर को ज़्यादा प्रेफरेंस देनी चाहेंगे। अब दोस्तों अपना सेकंड इनिंग्स, तो सेकंड इनिंग्स में पंजाब की बैटिंग, धवन फिर भी आएगा, धवन फिर भी आएगा दोस्तों, धवन भी आएगा। यहाँ से ज़रूरत नहीं है दोस्तों लेने की।
अब चलिए आप यहाँ पे एक मिनट, मैथ्यू शॉर्ट कहाँ पे है? ये रहा दोस्तों। अब आप कहेंगे सर आप शॉर्ट के पीछे ही पड़ गए। दोस्तों बेटर प्लेयर है, मैं क्या करूँ, है ना। अब आपको पंजाब की जगह दूसरी टीम के बॉलर लेने हैं, है ना। बॉलर आपके रहेंगे एक तो वो मिस्ट्री स्पिनर अब सेकंड इनिंग्स में चक्रवर्ती, है ना, जनता नहीं ले रही लेकिन Udcra ले रहे हैं दोस्तों। सी वी सी नहीं नहीं अभी एक प्लेयर बड़ा है शायद, हाँ एक प्लेयर पड़ा है अभी। और पंजाब का एक बैट्समैन मैंने मिस कर दिया, थोड़ा सा मैं चाहता था, हालांकि टॉप ऑर्डर मैंने ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक और प्लेयर आप कोलकाता का शार्दुल ले भी सकते हो, नहीं फर्गुसन ज़्यादा बेटर रहेगा दोस्तों, सी और वी सी। अब यहाँ पर दोस्तों सैम करन को आप कैप्टन बनाइए, वीसी बनाइए रसल को, because of allrounder capability, है ना। तो चलिए दोस्तों मेरे कहने पे दोस्तों माई मास्टर 11 डाउनलोड करिए, लिंक आपको मिल जाएगा और खेलिए। लीडर बोर्ड देख रहे हो आप इसका, दोबारा दिखाऊंगा लीडर बोर्ड। लीडर बोर्ड दोस्तों मस्त है, खुद जाके देखिए। धन्यवाद।